हुक्का बार में चली गोली, एक की मौत। बार को इसी साल एक अप्रैल को बंद किया गया था। कालकाजी थाना इलाके के गोविंदपुरी एक्सटेशन में गुपचुप तरीके से चलाए जा रहे एक हुक्का बार में गोलियां चलने की वारदात सामने आई है। इसमें एक नाबालिग को गोली लगी, जिसकी मौत हो गई। गोली सिर में लगी थी। घटना में एक अन्य युवक भी घायल हुआ है। इस हुक्का बार को इस साल एक अप्रैल को बंद कर दिया गया था, लेकिन पुलिस का कहना है कि हुक्का बार का मालिक इसे गुपचुप तरीके से चला रहा था। यहाँ बर्थडे की पार्टी चल रही थी, इसी दौरान यह वारदात हुई। साउथ ईस्ट दिल्ली के डीसीपी राजेश देव ने बताया कि घटना के बारे में शनिवार दोपहर सवा तीन पर सूचना मिली, जिसमें बताया गया था कि एक युवक को गोली IANS को एम्स ट्रॉमा सेंटर ले जाया जा चुका है। फिर पुलिस वहां पहुंची। पुलिस को डॉक्टरों ने बताया कि घायलों में सत्रह साल के कुणाल की मौत हो चुकी है। कुणाल के सिर में गोली लगी थी, जबकि राहुल नाम के लड़के के पैर में घाव मिला है। पता लगाया जा रहा है कि यह घटना कैसे हुई। पुलिस का कहना है कि गुपचुप तरीके से चलाए जा रहे इस हुक्का बार में लकी नाम के लड़के के बर्थडे की पार्टी चल रही थी। मामले में एक संदिग्ध की पहचान की गई है, उसकी तलाश की जा रही है। पुलिस का ये भी कहना है कि हुक्का बार के मालिक के बारे में भी पता लगाया जा रहा है। ये जानकारी ली जा रही है कि आखिर यह हुक्का बार किसकी इजाजत से चलाया जा रहा था। लगी है सात आठ लड़के आए थे। मौके पर पहुंची कालकाजी थाना पुलिस ने देखा कि घटना पहली मंजिल पर चल रहे एक हुक्का बार में हुई थी, जिसे कुछ कारणों की वजह से एक अप्रैल को बंद कर दिया गया था। इसके फर्श पर खून बिखरा था। तफ्तीश के दौरान पुलिस को पता लगा कि घायलों।